हम इस वक्त राम मंदिर के प्रांगल के पार मौझूद हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि आयोध्या की वो शक्षियत जो अपने आप में धर्म से सनातन से या आयोध्या के महत्पूर किरदारों में गिने जाते हैं वो तमाम लोग हमारे साथ हैं सबसे बड़ी बात यह है कि आयोध्या को लेकर के खूम लड़ाई हुई मांटने की कोशिश हुई लेकिन आयोध्या ने जो संकेत दिया वो यहाँ पर दियों और रोश्णी से जगमगाया हुआ नहाता हुआ सबको दिखता है आजां नहरी नहरी जो पिखता है से अच्छा ही होता है क्योंकि रवी की नगरी यहां खूम की आस्तार है यहां और जब भी यहां तरा मनाया तो कहीं कोई भीदभाव नहीं सभी हिंदू और मुसलमान एक साहट में त्याट में देखें सादूर्शंद भी है सभी लोग जो है तिवार को मना रहे हैं सभी लोग को आज जो है खुसी है और अजुद्ध्या का जो तिवार मना रहता है आज दिपासो का दिन है और पूरी अजुद्ध्या ये जो है सजी हुई है लोग जो है यहाँ खुसियों का आनन्द ले रहे हैं अब इससे अच्छी कि दिवाली जो मनाई जा रही है और पूरिय जुध्या सजी हुई है और हिंदुर मुसल्मानों में भायचारा भी है सबी चीज यहां मुझेह मौजूद है कहा है रहता है कि भगवान जब अयोध्या आए थे तब अब त्रेता युग की वही जलक यहां पर दिखाई दे रही है इस बार की दिवाली कितनी खास है वो जलक त्रेता युग वाली कितनी आप देख पा रहे हैं आज जब भगवान टेंट से ठाट में विराजमान हो चुके है तो निश्चेत रूप से यह दिपावली जो है भब है दिव है एतिहासिक है और अहम है प्रवरती सरकारों में जो अयोध्या उपेच्छी तरह करता था अयोध्या के नाम से लोग कत राते थे आज जन सहलाव अयोध्या मूमर आया है अयोध्या को सजाया है सवाला है राग्या सरकार 14 वरस वरन्वाज के बाद रावन पर विजय प्राप्त करने के बाद विजयोत सब के बाद दिपोट सब भवयता नाजारा आप चैनल के माध्यम से दिखा सकते हैं दरसकों को जिस प्रकार से रागरेन सरकार अयोध्या के आगमन होते ही, अयोध्या के नरनारियों ने, अयोध्या वासियों ने अयोध्या को जगा-जगा सजाया है, बंदनवार है, दीप की मालिकाएं है, स्वर्न कलस है, इत्यारी मांगलिक रंगोलिया है, स्वस्तिक है, उसी प्रकार मानने यास्ण सर्वी मुख मंतरी जी त्रेटा काली ने ऐएध्या को कल्यूग में प्रकट कर दिया है आयध्या को सजाया है सबारा है नोखी ऐध्या को मनाया है ऐखमर नी महनिय अपने ऐसा दिन भी आएगा जो खाल त्लिए तक है सबसे बड़ी बात है कि राम मंदिर की बात होती है भगवान राम पधार चुके हैं और सबसे बस इस बात की बात है जो लोग घर में रहते हैं और दिवाली का तेवार मना रहे हैं उनके लिए आप क्या कहेंगे बिल्कुल देखे प्रवल प्रेम के पाले पढ़कर प्रभुकों नियम बदलते देखा निज का मान टले टल जाए जन का मान न टलते देखा ये सो करोण हिंदूओं की आस्था का प्रत्यक्ष प्रमार है कि आज हम जिस भूमी पर खड़े हैं वहां प्रभु स्री राम लला बिराज मान हैं जिसके लिए 500 बर्सों की एक लंबा संगर्श चला आप देखिए गगतो 400 बर्स गुलाम भारत और स्वतंत भारत के इत्यास में हमने 70 बर्स तारीख पर तारीख पाई और निरंतर आस्था पर चोड़ खाया लेकिन हम साधुबाद देते हैं 100 करोड कि उन्होंने अपने नेत्रतों का चुनाओ किया और राम के उस अमोग बाढ़ को ओट रूपी धनुस पर उस तरीके से तंकार के साथ उसको ताना और उसको ऐसे रामर के नाभी पर मारा कि वो सारी जाक्षास प्रभित्ति को दहन कर दिया और प्रभूस राम जब लिया जाता है तो मन पुरी तरह से भावना से उत्परोत हो जाता है जी बिल्कुल मैं आप सभी को सबसे पहले दिपावली की हर्दिक शुप काम नहें देना चाहूंगी और राम से ही शुरू करती हूं कि वो जिनका नाम लेकर हम सभी के काम बनते हैं वो जिनका नाम लेकर हम सभी के काम बनते हैं वो जिनका नाम लेकर रोज सब के नैन खुलते हैं वो जिनका रूप बसता है हमारी आत्माओं में वो जिनका रूप बसता है हमारी आत्माओं में अयोध्याधाम है उनका यहाँ प्रभुराम बसते हैं मन में बसाया है दिल में भी बसाया है प्रभुश्री राम का बुलावा आया है तो हम भी खिचे चले आए प्रभुश्री राम की नगरी में सबसे बड़ी बात इस जगे का जो आत्मिक लगाओ है कि हर कोई यहां किज़ा चला आता है दिपोचसव का मौका रोशनी से पूरा आयोध्या धाम सजा हुआ है क्या कहें गया मैं जगत गुरु करपात्री महराज सिर्धा मजुद्या आज के बातां बार देख करके त्रेता जुग याद आ रही है आज याद आवे त्रेता जुग की कहनिया जोम जोम नाच रही सरजू बहिनिया जोम जोम नाच रही सरजू बहिनिया राजा भी नाचें परजा भी नाचें नाच रही सबरनिया जुमि जुमि राचें ठुमुक चलत राम चंद्र बाजत पईजनिया जुमक जुमक नाच रहीं सर्जु बहिनिया यह आज का जो दीपोस्टर मनाया जा रहा है हम आपकी चनल को धनवाद देना चाहते हैं भूतो ना भविस्टू आपके पतकार संका में अभी अध्यच बनाया गया हूँ अखिल भारत का अभी यह सम गौहाटी में एक समिलत था वहां के आप जैसे चनल लोगों ने मुझसे पूछा करपात्री जी यह 500 साल तक सारे चाल लाख लोगों ने सहादत दिया है क्या राम के पास वो शामर्थ नहीं था कि अपने जनभू में जा सकते थे आप बताने कशक ने आप अजुद्धा संत आये हैं क्या आपके राम इतने निरमल हो नहीं जा सकते थे हमने का यह मैंने पूछा था कि स्रकार 500 साल तक जो परिम बढ़कर घर में क्यों जा रहे हो राम ने कहां मैं चला जाता कोई परशाई नहीं थी लेकिन मुझे को गोधिम लेने के लिए कोई संत मिलता तो मैं जाता तो जोगी बहुदी जैसा संत मुझे मिला तब मैं गोधिम में बढ काया है उनका रंगा इतिहास है मेरा सईदों के खूनों से बिलक्ती मांग है अब आगे उन्हीं बिच्वे सईदों की कहानी याद आई है राम जनम भूमिहेद जिनोंने सीने पर गोली खाई है आज भगवान राम भी वह पर बैठ करके दस्यत मा को शिल्या के कई स्मुत् टतर आयू quee J जो तस्वilla करएं तुमाम जगो पर तुमाम जगों सचल्मीडिया पर गुए पर def origin grillema के बारे में सुना है अजह और फार हम साक्षात रूप में अपनिय आंखों से उसी रूप में देख़ रहे हैं सबसे पहले तो मैं राम भक्ट बबलू मैं मर्यादा पुरस्वत्तम परभू स्री राम की पवित्र नगरी से देश के 140 करोण वासियों को आज की ये त्रेता वो यूग की दिवाली की आप सभी को बहुत-बहुत बधाई शुक्त कामने हैं मैंने तो बस्पन से ही सुना था कि परभू राम लला टेंट में है और जैसे ही मैंने हो समाला तो राम लला के लिए हम रोट पर उता रहे और आज परभू स्री राम लला हमारे महल में है और आज की दिवाली ये त्रेता यूग की दिवाली है और इस कल्यूग में जिस तरीके से मारिनी योगी अधितनाजी एक राम लला के बजरंग बली के रूप में आये हैं तो मैं उनको भी बहुत बहुत धन्द बात और इस दिवाली की मैं बदाई देता हूँ और मैं कहना चाहता हूँ ये दिवाली ये सिर्फ हिंदू की नहीं है ये परभू स्री राम जब 14 वर्स बनवास काड़ कर आये थे तो जितने भी हिंदूस्तानी हैं हम सब राम के वनसज हैं राम हमारे इमाम हिंद हैं हम सभी की हैं हिंदू की हैं मुसलमानों की हैं इसके लिए आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी को बहुत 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 बदाई बहुत बहुत सुक्तामना दें राम सबके हैं राम किसी एक के नहीं हैं राम को किसी में मत बाटो राम सबके हैं फिर भी मैं चार पंक्तियां कहना चाहूंगी उनके लिए जो अभी भी राम को नहीं समझ पा रहे हैं कि राम ही धर्म है राम ही कर्म राम ही धर्म है राम ही कर्म है राम के रंग में तुम भी रंग जाओ अब गर नजर में तुम्हारी जराशर्म है कुन से कहना चाहती हूँ जो राम को अभी तक अपना नहीं पा रहे हैं राम को समझना राम को समझना प्रभु श्री राम को समझना मर्यादा पुर्शुत्तम भगवान श्री राम को समझना अब तस्वीरों के जरीए इतना आसान हो गया है कि आज जो हम अलोखिक द्रिश्चे अपने चारों और देख रहे हैं यह अध्या त्रेता यूग की अध्या आज अपनी आखों में कितनी बदली हुई आपको लगती है वो ही तस्वीर आप देख रहे हैं अध्या तो सनातन नगरी है और विश्व परशद नगरी है इस पहले से ही यह शास्वत नगरी है अध्या लेकिन इस अध्या को जो एक नया सुरूप जो निखरा है पूरी दुनिया आज इसको देखकर अचंबित है और हम सब अयुध्या वासे आहलादी थें निश्यत रूप से यह सब राम लडा की ही कृपा है और राम जी का ही आशिर्वाद है बिलकुल यह खुसी से आलादित है जब भगवान राम त्रेता में जब लंका पर विजय प्राप्त करके युध्या आये थे तो सभी धर्म सभी वर्ग के लोग यहां पर पलक पाउड़े बिछाए हुए थे यहां उनके स्वागत के लिए वह किसी मजभ पंध की बात नही जो है राम लला के दरवार में यहां खड़े हैं उनके दरवाजे पर हम लोग खड़े हैं तो यहां किसी भी तरह के कुछी बेदभाव नहीं है और यहां बड़े हर सवरुला से दिवाली का तिवार यह दिव पोत्सम मनाए जा रहा है मैं उत्तर प्रदेश की ससी मुखमं आतर जीव को बदाई देना चाहता हूं कि नोंने आयोध्या को सजाया सवारा पुरा दुलहन के जैसे सजा दिया युद्या को और यह देखेंगे पहले खंधर के रूप में दिखाई देता है आज महलों के रूप में बजन-बजन-बजन-बगवान श्री-राम के लिए समस्त भारतवासियों को दीपोट्सों और दीपावली के पावन पर्व की बहुत बहुत बधाई सबसे महतुपूर्ण विसे आपकी चैनल के माध्धिम से कहना चाहूंगा कि जिस रगुनाज जी के द्वार पर हम लोग बिराज मान हैं रगुनाज जी एक मरियादा हैं रग के चैनल के माध्धिम से पुनाए एक बार में कहना चाहूंगा कि जैसे राम जी के इस दार पर दीपोट्सों पूरे अयोत्या में पूरे बिश्व में मनाया जा रहा है ऐसे अब किर्ष्न जनमस्तवी को मतुरा में वहाँ पर भी दीपोट्सों मनाया जाए और जैसे हमार बबलु खान भहिया जी ने कहा तो अवर्तमान में एक ऐसी स्थिति है कि बबलु खान भहिया जैसे पता नहीं कितने राम के भक्त राम के बंसज पाकिस्तान अफगानिस्तान कजाकिस्तान बंगला देश में विराजमान हैं तो मैं सब से ही कहूंगा कि अगर हम सब लोग भारतवासी एक हो गए सनातनी एक हो गए तो संपुर्ण बिश्व के सनातनी एक हो जाएंगे और जिस दिल संपुर्ण बिश्व के सनातनी रामभक्त एक हो गए तो बंगला देश भी अपना होगा अफगानिस्तान भी अपना होगा कजाकिस्तान भी अपना होगा सबसे पहले तो आपके चैनल को धन्वाद देता हूँ कि दीपस्तों में सामिल होने के लिए कुबिश करने के लिए आये हैं सीतानाथ शमारंभाम श्री रामानंदार्मत धिमाम अस्मदाचारे परेयंताम बंदे श्री गुरुम प्रम्राव ये रामराज की दिवाली है और अबकी अयोध्या पहले की भी अयोध्या याद आ रही है कि इसी अयोध्या में खून की नदिया बहती थी और आज आयोध्या राम राज है एदम दिब जगमक जगमक हो रहा है इसी राम मंदिर में जब मैं दर्शन करने आता था नंगे पाओ तो मेरे प्रभू राम तीनों लोग के माले एक साधारन टेंड में रहते थे मेरे आखों में आशू आ गया मैंने संक्रप कर लिया कि जब वास्तों में महात्मा है संत है और महापुरुस है आप लोग के ही माध्यम से आयोध्या में दिवाली भी हो रहा है ऐसा कभी मुखमंत्री ना भूतो ना भविस्ति मैंने ऐसा मुखमंत्री अपने जीवन में नहीं देखा कि जो आयोध्या में दिवाली कराने वाले बनाने वाले और योगी जैसा मुखमंत्री हर प्रांत में बढ़ी प्रतिग्या क्या लगता है बढ़ी प्रतिग्या थी तब जाकर के सपना साखार हुआ जो अपनी आगों से हम देख रहे हैं जी बिल्कुल बरसों बात प्रवुसराम लला पधारे हैं और जो आज योध्या सुभायमान हो रही है यह चमक यह दमक फुल बन मामैक इस डिपोसु भारत मना रहा है वास्तों में आज स्री राम लला के नित्रत आज इसकी सोभा किसी सरकार या किसी जानितिक पार्टी के नत्रत्त में नहीं है। चाहते हैं जब भगवान राम आये थे और उनका स्वागत हुआ था तब क्या हुआ था और आज जो हुआ है उसका वर्णन जो ही त्रेता कालीन अयोध्या को जिस प्रकार माननी अश्रस्वी मुखमंत्री जी ने कलियूग में भी विकास का पर्चम लहराया है अयोध्या को दिपोत्सव के माध्यम से विश्रुप के गनिज्वुक वर्ड में जो अपनी नाम अंकित करने का काम किया है इसके लिए अ चाहिए और स्राहनी यह काम करने के लिए बहुत बहुत आभारव्यक्त करता हूं जिस परकार से पुरवर्ती सरकारों में अयोध्या उपेक्षित रहा करता आज अज अयोध्या में भव दिपोस्नव है और विपक्षियों के यहाँ दिवाला है इसलिए मैं कहना चाहता जो विपक्षि तुष्टी करन की घिनवनी राजनीत करता था अयोध्या में जैस्ति राम बोलने पर जेल भेज दिए जाते थे अयोध्या की चोडासी को परिकर्मा करने वाले को जेल भेज दिए जाते थे आज होई अयोध्या अमान चैनव पूरे जन्मारा भजन अवध समान नहें प्रियेशो यहाँ प्रसंग जाने ही को जा मन जनते बीन ही प्रयासा मम समीप नरपाव ही वासा अवध कचुनातन चाहिय मोरे अनुदिन बढ़ाई अनुग्रह तोरे अवध प्रभुक्रिपा करहूं यही भाती सवत जीभजन करहूं दिन राती क्या कहेंगे आप अयोध्या जगमगार आई है रोशनी से नहाई हुई है यह अयोध्या का सपना जो आपके पहले के लोगों ने पूरोजों ने जो सपना संजोया था वो आज सब साकार होते गोई देख पा रहे हैं जुद्ध्या नगरी है यहां हमेशा तिवारों के बाद धम से लोग यहां तिवार में लोग आते हैं मेले में आते हैं धरम की नगरी है और हमेशा यहां जो कुछ भी होता है अच्छा ही होता है यहां धर्म के आधार में कोई जो है सभी लोग एक साथ में रहते हैं और य से बहर वी रहा तो रामा से रहा और हमेशा जो है आज भी चाहे हिंदु हो चाहे मुसल्मान हो जब का भायचा रहा है राम सब के हैं और सभी के रहेंगे दिवाली का प्रब है पूरी दुनिया देख रही है पूरी जुद्या तजी हुई है यह अच्छी बात है जो है कह रहे थे जो राम जी है यह आधर्स हैं और जो लोग राम जी का सिर्प नाम लेते हैं और राम जी ने जो जीवन में किया राम जी ने त्रेता युग में अवतार लेकर के कभी नहीं कहा कि हे मानू तु मेरी पूजा कर उन्होंने यही संदेज दिया मानो जाती को कि जीवन में मैंने जो किया वही तुम भी करो तो मेरा सबसे निवेदन है आपके चैनल के माध्यम से कि राम का नाम केवल मुख से कहो काम करते नहीं जो कि ये राम ने राम माता पिता के बड़े भक्त थे मान वग्या निकल कर कि बन को गए भाई भाई में कितना बड़ा प्रेम था भरत गदी पे बैठे नहीं एक दिन आज दुख है आज दुखो है कि भाई भाई लड़ें बोलवे से करम कब किये राम ने तो हम सब लोगों को मर्यादा पुर्शत्म भगवार गुनाज जी के किये हुए कारियों को हिरदय में उतार करके क्या बात कही है मर्यादा करुणा सदा दया सत्या इन सब मार्गों पर चलकर भगवान श्री राम ने एक ऐसी अमिट छाप छोड़ी कि वो और किसी के मन में पूरी तरह से समाय हुए है सबसे बड़ी बात यह है कि भगवान श्री राम की कोई भी भूमिका रही हो चाहे एक भाई की भूमिका रही हो चाहे मर्यादा करुणा दया सत्य का मार्गों जिस पर आज सब को चलने के लिए प्रित किया जाता है अपने एक अमिट छाप जो छोड़ी है वो कही ने कही हर भक्त को हर व्यक्ति को आज भी प्रित करती है आज जो दिया जलाया जा रहा है यह रामही ने दिया है रामही का दिया है रामही ने दिया है रामही का दिया है और शायद आप कैमराम कैद नहीं किये हैं, अभी कैद कर लीजिएगा, चार्ट से माताएं जहां दीपक जला रही है, उनके पीछे नन्ना सा बालक माता के पीठ पे हाथ रखा हुआ है, यहांते महसुद क्या हो रहा है, यह रामदला के सुरूप है, किया में तेरोप, प्रेगटे तेही काला, और जाथा जोग मिले साबाही, दीप आज दीपाउली के दिन, हर घर में रामदला के दसंदाब कर सकते हैं, इतना सुंदर सुंदर, बड़ा नीकला गए, बड़ा नीकला गए, राघवतो रगवा, बड़ा नीकला गए, बड़ा नीकला गए, राघवतो रगवा, बड़ा नीकला गए, बड़ा नीकला गए, बड़ा नीकला गए, राघवतो रगवा, बड़ा नीकला गए, और बगवान श्री राम की भक्ती में हर कोई भाव विबोर है और आयोध्या में डिपावली का पेहार पूरे हर्शोरलास के साथ पूरे दिविता और भविता के साथ बनाया जा रहा है तो आयोध्या से न्यूज एटीन पर ये खास कवरेज थी जिसमें हमने आयोध्या की हर तस्मीर को आपके सावे रखा और किस तरीके से जशीर राम के उद्गोश के साथ यहाँ पर हर कोई रोश्टी से पुरी तरह से जगबगाया हुआ और अपने आपको भक्ती में दुब़या हुआ पा रहा है कैमरावार नरेज के साथ अनुपा मिश्रा राम मंदिर आयोध्या